Everyone, I am possible class में आप सभी का स्वागत है। तो ये जो मेरे पास पेपर है ये है 28 दिसंबर के एग्ज़ाम पेपर जो ctet में पूछे गए थे। कुछ Topics है जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, जिसकी भी एग्ज़ाम बाकी है और जिसकी भी एग्ज़ाम जनवरी में होने वाली है, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो जो है बहुत ज़्यादा लाभदायक होगी, क्योंकि जो पूछे हुए क्वेश्चन है वो हो सकता है कि आप लोगों में भी पूछा जाए। ठीक है, तो कुछ Topics है यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है 2020, उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन देखने को मिले थे। जीन पियाजे, कोहलबर्ग एंड चॉम्स्की, ये तो मैंने कितनी बार बोला है कि जो तीन टॉपिक है वो तो बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है, इसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस आते ही है। तो जीन पियाजे से रिलेटेड दो क्वेश्चंस आए हुए थे, कोहलबर्ग का वन एंड चॉम्स्की का भी वन क्वेश्चन ctet के एग्जाम में देखने को मिला हुआ था। ओके, इसके बाद ग्रोथ एंड डेवलपमेंट टॉपिक जो है ये मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है, आप जाके मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो जो वृद्धि एंड विकास है इसके रिगार्डिंग भी एक क्वेश्चन आपको ctet के पेपर में देखने को मिला होगा, या फ्यूचर में आगे जो एग्जाम है 9 जनवरी को उसमें मिल सकता है। ओके, तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ना होगा। वाइगॉट्स्की का जो टॉपिक है वो अच्छे से पढ़ना होगा। एनसीएफ से रिगार्डिंग भी क्वेश्चन जो है एग्जाम में देखने को मिले थे इनके। इसके बाद इंक्लूसिव एजुकेशन, इंक्लूसिव एजुकेशन समावेशी शिक्षा से रिगार्डिंग भी क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए थे। इसके बाद सीसीई सतत एवं समग्र मूल्यांकन से रिगार्डिंग भी क्वेश्चंस ctet में पूछे हुए थे। तो आप लोगों को ये टॉपिक पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि आने वाले जो एग्जाम्स हैं इसमें आप लोगों को इस टॉपिक के रिगार्डिंग क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें EVS की, तो EVS का जो पेपर था वो काफ़ी इजी आया हुआ था, और जो भी एनसीईआरटी का जो भी बुक है सारा उसमें से ही आया हुआ था, और सारा मैंने आप लोगों को कराया भी है। ओके, तो देखिए टाइगर के रिगार्डिंग वन क्वेश्चन आया हुआ था। टाइगर, एलिफेंट, ये जो हाथी है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्या है टॉपिक है, ये हर साल हाथी से रिगार्डिंग क्वेश्चन ctet में आता ही है। इसके बाद उल्लू, ऐसा कौन सा जानवर है जो 360 डिग्री एंगल में अपने गर्दन को घुमाता है, ठीक है, तो इसलिए ये वाला क्वेश्चन आया था उल्लू वाला। इसके बाद मैना वाला क्वेश्चन आया था, ईगल का क्वेश्चन आया था, राइट। ये सारा मैंने आप लोगों को करवाया हुआ है। राजस्थान में हम लोगों ने खेजाड़ी ट्री के बारे में पढ़ा हुआ था, जो खेजाड़ी ट्री है उसके बारे में पढ़ा हुआ था, तो वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है EVS में, और ये सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम में आए हुए हैं, सिर्फ मैंने टॉपिक लिखा हुआ है। ओके, इसके बाद नेशनल पार्क के रिगार्डिंग क्वेश्चंस भी ctet में आए हुए थे, जैसे कि पेरियार नेशनल पार्क और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ये दो क्वेश्चंस जो है नेशनल पार्क के रिगार्डिंग थे जो EVS में आए हुए थे। ओके, इसके बाद लद्दाख का घर कैसा होता है, तो लद्दाख के घर के रिगार्डिंग भी क्वेश्चंस आया हुआ है। ट्रेन, ट्रेन से रिगार्डिंग क्वेश्चन आया था, तिब्बत के बारे में क्वेश्चन आया हुआ था, डांस फॉर्म के बारे में क्वेश्चन EVS में आया था कि कोई डांस फॉर्म है वो कौन से स्टेट का है, ठीक है। तो मुझे डांस फॉर्म तो याद नहीं है, बट इसका आंसर था हिमाचल प्रदेश। इसके बाद सोलर सिस्टम से रिगार्डिंग क्वेश्चन आया हुआ था एग्जाम में। ओके, इसमें ये क्वेश्चन था कि सोलर सिस्टम का जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है वो क्या है। तो सोलर सिस्टम में सबसे इम्पॉर्टेंट क्या होता है? सन होता है, राइट, सबको पता है। तो ये इसका आंसर था। इसके बाद मधुमक्खी के बारे में आया था, इंसेक्ट्स के बारे में क्वेश्चन आया हुआ था। एक क्वेश्चन और आया था कि कौन सा ऐसा प्लांट है जो इंसेक्ट्स को खाता है, राइट। तो इसके बारे में भी हम लोग ने पढ़ा हुआ है, एनसीईआरटी का ही है EVS। क्या आंसर आएगा? पीचर प्लांट, राइट। जो पीचर प्लांट होता है वो क्या करता है, अपनी खुशबू से इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है और उसे खा लेता है, राइट। इसके बाद प्रोटीन से रिगार्डिंग क्वेश्चन आया हुआ था, विटामिन सी के बारे में क्वेश्चन जो है वो पूछा हुआ था, ठीक है। तो ये हो गया EVS का। EVS का पेपर काफ़ी ईजी ईजी आया था और जिसने भी अगर मेरा जो मैंने जो एक्सप्लेनेशन करवाया था पूरा एनसीईआरटी का थर्ड फोर्थ फिफ्थ का, जिसने भी देखा होगा उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला होगा इससे। ओके, इसके बाद सब, सबसे ज़्यादा जो दिक्कत होती है, मेन जो दिक्कत होती है वो होती है सोशल साइंस में। तो सोशल साइंस में देखो क्या पूछा गया था, अलबरूनी के बारे में पूछा हुआ था, ठीक है, मैप के बारे में क्वेश्चन पूछा हुआ है, औरंगज़ेब के बारे में क्वेश्चन पूछा हुआ है। और ये जो टॉपिक आपको दिख रहे हैं ना वो सारा मैं एक्सप्लेन भी करूँगी, क्योंकि जो एग्जाम्स है वो सेवेंथ फरवरी तक चलने वाले हैं। तो जो भी Topics जो है एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे उन सबका रिवीजन हम जो हम लोग इस चैनल में करेंगे, जिसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ताकि आपको इम्पॉर्टेंट जो भी Topics है उसके रिविजन्स मिलते रहें। ओके, तो औरंगज़ेब का मैं एक वीडियो बनाने वाली हूँ, क्योंकि एसएस में मोस्टली बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। ओके, तो वीडियो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव जो वीडियोज़ हैं वो मिलती रहें। तो अंत तक वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much everyone.